हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो आज हम ब्लड में एक नया ही टॉपिक लेके आए हैं, ब्लड प्लाज्मा। तो पिछले लेक्चर में हमने सीखा था कि ब्लड की स्टडी को क्या कहते हैं, ब्लड का फॉर्मेशन होता है तो क्या कहते हैं, ब्लड में क्या क्या चीज़ पाए जाते हैं। उसी में हम देखे थे कि ब्लड के अंदर पाया जाता है प्लाज्मा, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स पाए जाते हैं। तो आज हम बात करेंगे ब्लड प्लाज्मा पर कि ब्लड प्लाज्मा क्या है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो जो प्लाज्मा होता है यह रुधिर का अधात्री होता है, रुधिर का अधात्री होता है, इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं मैट्रिक्स। ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मैट्रिक्स। जो ब्लड का अधात्री होता है, मैट्रिक्स होता है, रुधिर के अधात्री को ही हम लोग प्लाज्मा कहते हैं। प्लाज्मा का रंग कैसा होता है, अगर इसकी हम रंग की बात करें, प्लाज्मा का रंग जो होता है पीला होता है। प्लाज्मा का रंग कैसा होता है, पीला होता है, येलो कलर का होता है। ठीक, प्लाज्मा का प्रतिशत कितना होता है, कितने प्रतिशत होता है, प्लाज्मा का जो परसेंटेज है कितने प्रतिशत होता है, तो संपूर्ण रुधिर का, संपूर्ण रुधिर का पचपन प्रतिशत भाग होता है, होता है। जो प्लाज्मा होता है ना, वो संपूर्ण ब्लड का 55% होता है, 55% भाग होता है। अब प्लाज्मा में क्या-क्या चीज पाए जाते हैं, अगर हम कंपोजिशन की बात कर लें कि प्लाज्मा के अंदर क्या-क्या पाए जाते हैं, कंपोजिशन देखो प्लाज्मा में तो कई चीज़ पाए जाते हैं, लेकिन मुख्य रूप से हम दो ही चीज़ की बात करेंगे कि प्लाज्मा के अंदर एक तो जल पाया जाता है, एक तो जल पाया जाता है, ठीक है, और दूसरा प्रोटीन पाया जाता है। दूसरा क्या पाया जाता है, प्रोटीन पाया जाता है, जिसको हम लोग प्लाज्मा प्रोटीन कहते हैं। तो जल कितना होता है भाई, तो जल जो होता है नब्बे से बानवे परसेंट जल पाया जाता है और छः से आठ परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। अब हम बात करेंगे प्लाज्मा प्रोटीन की। अब हम बात करेंगे प्लाज्मा प्रोटीन की, यानी प्रोटीन, ऐसा प्रोटीन जो प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है उसको हम लोग प्लाज्मा प्रोटीन कहते हैं। तो हम बात करेंगे प्लाज्मा प्रोटीन की।
प्लाज्मा प्रोटीन। प्लाज्मा प्रोटीन क्या होता है? ठीक है, तो हम मान लेते हैं कि यह पूरा ब्लड है, या हम मान लेते हैं कि यह पूरा ब्लड फैला है, ठीक है, यह पूरा क्या है, यह पूरा ब्लड है। और इस ब्लड के अंदर, इस ब्लड के अंदर जो प्रोटीन होता है, ठीक है ना, यह हम मान लेते हैं कि यह क्या है, यह पूरा ब्लड फैला है। और ब्लड के अंदर, ब्लड के अंदर जो प्रोटीन होता है उस प्रोटीन को हम लोग प्लाज्मा प्रोटीन कहते हैं। तो ब्लड के अंदर उपस्थित प्रोटीन का नाम होता है प्लाज्मा प्रोटीन। अब प्लाज्मा प्रोटीन जो है चार प्रकार का होता है। प्लाज्मा प्रोटीन कितने तरह का होता है? चार प्रकार का। तो यहाँ हम देख लेते हैं प्लाज्मा प्रोटीन। प्लाज्मा प्रोटीन कितने तरह का होता है? चार प्रकार का होता है। पहला का नाम क्या है? पहला हो गया एल्बुमिन, एल्बुमिन। दूसरा हो गया ग्लोबुलिन, ग्लोबुलिन। ग्लोबुलिन करता क्या है, ठीक है ना? तो ग्लोबुलिन का एक मुख्य कार्य है, जो बैक्टीरिया होती हैं, जो बैक्टीरिया, जो बैक्टीरिया होती हैं, वायरस होते हैं, ठीक है, उनको क्या करता है? मारता है, को मारना, मारना, ठीक ना। बैक्टीरिया हो गए, जो वायरस होते हैं, उनको मारने का काम कौन करता है? उनको मारने का काम ग्लोबुलिन करता है। इसके बाद से आता है फाइब्रिनोजन। इसके बाद से आता है फाइब्रिनोजन। फाइब्रिनोजन का क्या काम है भाई? जो फाइब्रिनोजन है ना, रुधिर का थक्का बनने में मदद करता है। यह क्या करता है? रुधिर के थक्का बनने में मदद करता है, ठीक है। जो ब्लड का थक्का बनता है, ब्लड क्लॉटिंग होती है, रुधिर का थक्का बनता है, तो रुधिर का थक्का बनने में फाइब्रिनोजन मदद करता है। इसके अलावा एक और होता है प्रोथ्रोम्बिन। इसके अलावा एक और होता है प्रोथ्रोम्बिन होता है, प्रोथ्रोम्बिन, ठीक है। इसका बहुत विशेष मतलब नहीं है ना। ये जो तीनों हो गए ये मेजर प्रोटीन होते हैं। ये तीनों जो होंगे ना, ये मुख्य प्रोटीन होते हैं, मुख्य प्रोटीन मुख्य प्रोटीन होते हैं, यानी एल्बुमिन, ग्लोबुलिन और फाइब्रिनोजन जो होते हैं मुख्य प्रोटीन होते हैं। इसके बाद एक और टर्म आता है सीरम, बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है, एक सीरम नाम से शब्द है, ठीक है। एक शब्द है सीरम, जिसको बोलते हैं, हिंदी में भी लिख देते हैं सीरम, ठीक है, इसको सीरम बोल देते हैं। सीरम क्या होता है, ठीक है, तो ऐसा प्लाज्मा जिसमें थक्का बनाने वाले कारक न हो, ठीक है ना, ऐसा प्लाज्मा, ऐसा प्लाज्मा, प्लाज्मा जिसमें रुधिर का थक्का बनाने वाले कारक न हो उसे सीरम कहते हैं, ठीक है। ऐसा प्लाज्मा जिसमें रुधिर का थक्का बनाने वाले कारक न हो उसे सीरम कहते हैं। तो एक बार पूरा हम शुरू से देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ हम पढ़े हैं, और यह हमारा टॉपिक है ब्लड प्लाज्मा। तो देखिए ब्लड प्लाज्मा के हम बारे में बात करते हैं। तो ब्लड प्लाज्मा क्या है, तो रुधिर के आधात्री को हम लोग बोलते हैं ब्लड प्लाज्मा कहते हैं। प्लाज्मा का रंग कैसा होता है, पीला होता है। कितने परसेंट पाया जाता है, तो संपूर्ण ब्लड का 55% होता है, 55% होता है। प्लाज्मा के अंदर जल और प्रोटीन पाए जाते हैं। जल पाया जाता है 90 से बानवे परसेंट पाया जाता है। जो प्रोटीन होता है 6 से 8 परसेंट पाया जाता है, जिसको हम लोग प्लाज्मा प्रोटीन कहते हैं। प्लाज्मा प्रोटीन क्या है, तो ऐसा प्रोटीन जो ब्लड के अंदर पाया जाए, ऐसा प्रोटीन जो ब्लड के अंदर पाया जाए उसको हम लोग प्लाज्मा प्रोटीन कहते हैं। प्लाज्मा प्रोटीन चार प्रकार के हैं, एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, थ्रोम्बिन और सॉरी एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, फाइब्रिनोजन और हो गया प्रोथ्रोम्बिन हो गया। हम बात करते हैं एल्बुमिन की। एल्बुमिन, ग्लोबुलिन और फाइब्रिनोजन जो होते हैं मुख्य प्रोटीन होते हैं। ग्लोबुलिन का क्या काम होता है, तो ग्लोबुलिन जो होते हैं ना, जो बैक्टीरिया होते हैं, वायरस होते हैं, शरीर के अंदर जो टॉक्सिक सब्सटेंस होते हैं, विषैले पदार्थ होते हैं, उनको नष्ट करना, उनको मारने का काम होता है। फाइब्रिनोजन जो होता है रुधिर का थक्का बनने में मदद करता है। जब भी ब्लड जमता है, कहीं खून जमता है, तो उसमें मदद करता है फाइब्रिनोजन।
ठीक है, इसके बाद से हम बात करते हैं कि एक शब्द आता है सीरम क्या होता है, ठीक है, सीरम। तो बताया गया है सीरम के बारे में कि ऐसा प्लाज्मा जिसमें रुधिर का थक्का बनाने वाले कारक न हो उसे सीरम कहते हैं। और ये एक बार ए I P M T का सवाल रह चुका है। जो सीरम है एक बार इसको ए I P M T जो आज के टाइम नीट हो रहा है इसमें एक बार इसको पूछा गया है।